नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और अभी अभी इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, राजस्थान में अभी हाल ही में नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा जी चुने गए हैं। वहीं दो उप मुख्यमंत्री भी बनाए हैं जो कि दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा जी हैं। इनको शपथ ग्रहण करवाया गया है उसी दिन, लेकिन अब दिया कुमारी और प्रेमचंद के डिप्टी सीएम बने रहने पर संकट मंडरा रहा है और इनकी जो कुर्सी है वो जा सकती है। इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो क्या है वो सामने आया है। लास्ट तक वीडियो पर बने रहिए। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। राजस्थान में सीएम और डिप्टी सीएम पद की शपथ हो चुकी है और कामकाज भी शुरू हो चुका है। ऐसे में भजनलाल प्रदेश के सीएम बने हैं, लेकिन उनके साथ साथ दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा को उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। ऐसे में इन दोनों उप मुख्यमंत्रियों की नियुक्ति को लेकर एक वकील ने उच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर कर इस आधार पर चुनौती दी है कि उन्हें दिलाई गई जो शपथ है वो पूरी तरह से असंवैधानिक है। यहाँ पर आपको बता दें कि वकील ने जनहित याचिका में कहा है कि ऐसा कोई संवैधानिक पदनाम नहीं है और उनकी नियुक्ति रद्द की जानी चाहिए। याचिकाकर्ता ओम प्रकाश सोलंकी ने नियुक्तियों को रद्द करने के लिए राज्य सरकार को निर्देश देने का अनुरोध करते हुए कहा है कि उप मुख्यमंत्री पद असंवैधानिक है और भारत के संविधान में ऐसे किसी पद का भी उल्लेख नहीं है। यहाँ पर बता दें, शपथ ग्रहण समारोह में भजनलाल शर्मा ने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली, जबकि दिया कुमारी और प्रेमचंद बैरवा ने उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। शपथ ग्रहण समारोह में प्रधानमंत्री श्री माननीय नरेंद्र मोदी जी और भाजपा के शीर्ष नेतृत्व ने भाग लिया था। आगे देखते हैं सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अपना जो फैसला है वो क्या सुनाता है। चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें।